बाईयो जैसे कि आप देख सकते हैं ये चोपारन गाटे बहुती खतरना गाटे सारा ये जंगली जंगल के एरिये में बीच में होके निकलता हुआ गाटे है पहड़ों को काट के बनाया हुआ है इस गाट बहुत ही खतरना हमारे ड्राईवर भाईयों की इम्मत होती है यहाँ पे लूट का खसोट का बहुत ज़्यादा चलन चलता है अब तो फिर भी बहुत कम हो गया है लेकिन पहले हमारे ड्राइवर भाई हैं जो अपने सर पे कफन बांद के चलते थे और आज भी कफन बांद के ही चलते हैं क्योंकि आज बीकल तो हो गएं जादा और रास्ते रहे नहीं आज सब इस्पीड में चलते हैं लेकिन हमारे ड्राइवर भाईयों को सलाम है उनकी हिम्मत को दाद देनी पड़ती है कि भाई दिन और रात एक करके चलते हैं जैसा अब बोड देख सकते हैं दोस्तों यहां जब गाड़ी उतरती है लोड की गाड़ी तो गाड़ी सूं सूं करती है यहां देख सकते हैं पूरा जंगल ही जंगल के बीच में होके निकलता हुआ गाट है चारों तरफ पेड़ पौदो जंगलों पहाडों से घिरा हुआ बहुत ही दुरलब दुरगम और बहुत ही खतरना रास्ता है यह पड़ता है दोस्तो बिहार बोडर से जारखंड की तरफ चलते हैं तो यह जारखंड में चोपारण घाट बोला जाता है इसको इसका नाम है चोपारण घाट जाने जाल जारण जाटप बहुत है जाट है जारण जाक्व पाल बूलते हैं दोस्तो जैसे आगे आप देख सकते हैं हमारी खुद की ही गाड़ी 20 की स्पीड पो उतर रही है न तेर न लग और दोस्तो जब यहां पे चौपरण घाट को जब इसको चड़ा जाता है अब तो प्रिजेंट में तो हम उतर रहा हैं चौपरन गाट को जब यहां से गाड़ियां चड़ती है तो फर्स्ट गेर और सेकंड गेर में ही गाड़ी चड़ती है कि गाड़ियों में माल वरा हुआ होता है